हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चनल कॉमिक फैन पर दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ तिरंगा की एक बहतरीन कॉमिक सीरीज आखरी हत्यारा आपको बता दू दोस्तो इस कॉमिक सीरीज में तीन कॉमिक्स है जिसकी पहली कॉमिक्स है आखरी हत्यारा इससे अगली है सब मरेंगे बारी-बारी और तीसरी कॉमिक्स है कहां छिपा है कातिल तीसरी कॉमिक्स में आपको ब्लाइन डेथ भी तिरंगा की मदद करता हूँ दिखाई देगा तो एक बहतरीन कॉमिक सीरीज है चलिए शुरू करते हैं संजय गुपता पेश करते हैं आखरी हत्यारा सन 1947 से पहले का भारत अंग्रेजों का गुलाम सैकडो छोटी बड़ी रियासतों में बटा हुआ जिन पर चलता था राज राजगरानों का और इन राजगरानों में जहां कुछ राजगराने देश बक्ती के लिए परसीथे वहीं कुछ राजगराने देश द्रोहों में अग्रिनिय थे जहां देश बक्त राजगराने अपने देश और अपनी मात्र भूमी पर जान देने वालों से भरे हुए थे वहीं देश द्रोही राजगरानों में अपने स्वार्थ और सत्ता के लिए अपनों की ही जान लेने वालों की कमी नहीं थी खच किसी का भी नामों निशान मिटा देना इन राजगरानों का बाए हाथ का खेल था और ऐसा करने के लिए वे सहायता लेते थे उस विशेज जाती की जो कहलाई जाती थी कहर जाती जिसका हर व्यक्ति था हत्या करने की सैकडो गुप्त कलाओ का ग्याता बिना हत्यार उठाए बिना युद लड़े पूरी की पूरी सेनाओ को समाप्त करने में माहिर सन 15 अगस्त 1947 भारती एतियास का वह सुनेरा वर्स जब भारत मा के सपूतों के लहू की लाली रंग लाई 200 वर्स पुरानी गुलामी की जंजीरों को तोड़ कर आजाद हुई भारत मा यूनियन जैक कित तरह जंगे लहराय तिरंगा और भारत वासियों को यह स्वतंत्र था शिर्फ अंग्रेजों से ही नहीं बलकि उन राजगरानों से भी मिली जिन की वज़े से सारा भारत छोटी बड़ी रियासतों में बटा हुआ था बटा हुआ था और ऐसा हुआ लोगतंत्र की वज़े से लोगतंत्र ने राजतंत्र को समाप्ट कर दिया स्वतंत्र हुआ हर भारतवासी इसी लोगतंत्र की वज़े से जहाँ देशभक्त और न्याय पिरिये राजगरानों को रियासतों की जंगे जागिरों से संतोस करना पड़ा वहीं देशद्रोही और अंग्रेजों का साथ देने वाले पिर राजगरानों को अपनी संपत्ती से हाथ दोना पड़ा। उन्हें कैद करके उनके आतंक और अन्याय को सद्धा के लिए समाप्ट कर दिया गया। बीजी राव राजगराना जिसने आजादी की लड़ाई में महत्पूर्ण योगदान दिया था। दिल्ली से कुछ ही दूर इस्तित रामगड के अपने महल रूपी निवास पर इस राजगराने ने स्वतंत्रता की स्वन जैनती पर एक विशेश कारेकरम कायोजन किया था। जिसका मुख्य अतीती था देश प्रेम की ज्वाला को प्रजवलित रखने के परियास मेरत तिरंगा। देशबक्त बीजी राव घराने ने आजादी की वर्षगाट के समारों में मुझे अपने महल में आमंत्रित किया है। मैं कुछी देर में वहाँ पहुँच जाओंग रामगर पहुचने से पहले तिरंगा को कुछ देर रुखना पड़ा क्योंकि आगे शड़क पर मुझूद था उसे रुखने के लिए मजबूर करने वाला द्रश्य किसी भी खुसी का इसके बिना क्या मज़ा। ओहो च्छन। दोलत की जिस धूलने इन रईजजादों के दिमाग को खराब कर रखा है उसे उड़ा कर इनकी आँखे खोलनी होगी। तिरंगा के हाथ से चूटी ढालने पलक जपकते ही अपने लक्षे को बेदा। तड़क पर लडखडा उठी कार को उसके ड्राइवर ने बड़ी देख रहे हो, उनकी चपेट में आने वाले वाहन का यही हाल होगा। उम्मीद है तुमें इसका एहसास हो गया होगा। क्रेंच। मार की बासा है, धड़ाक। अगले ही शन तिरंगा कार पर और कार वाले जमीन पर नजर आए, भड़ाक। मैं तुझे चीर डालूँगा, तेरे बाकी दोस्त खुसकिस्मत निकले कि उनका खून तुम्हारी तरह उबाले नहीं मार रहा, वरना वे सडक पर नहीं, तुम्हा कटिली जाडियों में गिरना था की, हवाया उड़ने लगी बाकियों के चहरे पर, ब्रिजेश जहरी लिन आकपनी जाडियों में गिर पड़ा है, निकालो इसे, वरना यह जिन्दा नहीं बच पाएगा, जबकि तुम्हें अपनी करनी की अच्छी सजा मिल चुकी है, और स काम कभी न किया जाए, कर, वहाँ से रवाना हुआ तिरंगा, कुछी देर में रामगर जा पहुचा, रामगर पदारने का धन्यवाद तिरंगा, हम धरमवीर बीजी राओ, तुम्हारा स्वागत करते हैं, धन्यवाद राजा साब, ये हमारे बेटे हैं, शोर्यवीर, परम तीसरा बेटा करमवीर भी अभी आता होगा, हम उससे भी तुम्हें मिलवा देंगे, और तुम्हें ये जानकर हैरानी होगी, कि ये तीनों जुड़वा है, इनमें ना कोई छोटा है और ना बड़ा, इनकी इसी विशेश्ता के कारण, हम अजीव उल्जन में फसे हुए है समझ नहीं पा रहे हैं कि अपना वारिस किसे बनाए, और अब मिलिये हमारे सबसे विश्वास्त पात्र दिवान हुकुम सिंग से, ये हमारे परिवार के सदस्च्यों कित रही है, इसलिए हमने इनके रहने का परबंद महल में ही कर रखा है, आप सबसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई, तुम जैसे देशबक्तों से मिलकर हमें भी खुशी होती है तिरंगा, करमवीर भी तुमें देखकर बहुत खुश होगा, नहीं इसे देखकर मेरा खुण, खुशी से नहीं, गुस्से से उबल रहा है, ओ, ये बद्दिमाग नोजवान है, ताचा साहब का तीसरा लड़का, इसकी वज़े से मेरा सबसे प्यारा दोस्त, हजे, मोट से जूज रहा है, इस नुटंकी को तुरंथ ही यहां से भगाओ पिताजी, करमवीर के मूँ से निकले वेशब्द, राजा साहब के तन बदन में आग लगाते चले गए, इसी के साथ एक जननाटे दार थपड करमवीर के गाल पर पड़ा, जुबान संभाल कर बात करो करमवीर, यह नोजवान हमारे देश की शान है, और देश की सान के खिलाव बोलने वाले को हम माफ नहीं करते, फिर चाहे वे हमारी अपनी ही उलाद क्यों ना हो, एक बार फिर घूम उठता राजा रोक लिया होता, छोड़ी है राजा साहब, माजरा क्या है, तिरंगा ने सारा माजरा समझा दिया, सब कुछ सुनने के बाद, इसमें गलती तुमारी और तुमारे दोस्तों की है करमवीर, तुमें तिरंगा से माफी मागनी चाहिए, मैं जानता हूँ, तुम दोनों क्यों इसकी तरफदारी कर रहे हो, इससे पिताजी खुश हो जाएंगे, और तुम दोनों को अपनी सारी चायदाद दे देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, हर्गिज नहीं होने दूंगा, गुस्य से पैर पटकता करमवीर, वहां से चला गया, करमवीर के वहवार के लिए हम शर्मिंदा है तिरंगा, कोई बात नहीं राजसाहब, भूल जाएए इसे, तनाव भरा वह माहुल, जब सामान्य हुआ, तो राजसाहब ने अपने दिवान को आदेश दिया, समारो की तयारी करवाई ये दिवान साहब, जो हुकम जल्दी ही धूम धाम से मनाया गया आजादी की 85 वर्षगाट का वह समारो, जिसमें मोजूद हर भारतवासी खुशी से जूम रहा था, राजधरमवीर बीजी राव की बूड़ी आँखे 50 साल पहले मनाये गए आजादी मिलने के पर्थम दिन को याद करके खुशी के आँ और यही बात साबित कर रही थी कि राजधराने की ये खुशियां इस्थाई नहीं थी, उन पर ग्रहन लगने वाला था, और तिरंगा इसका गवाब बनने जा रहा था, आज रात अराम करो तिरंगा, कल सुबह मिलेंगे, गुड नाइट, सुबह तिरंगा से मिलने का थी, उसकी जिन्दगी में चा जाना था, मोत का अंदेरा, ये सुन्दर सा डबा किसने रखा है मेरे कमरे में, शायद कोई उपहार है, जिसे समारो के दोरान मेरे किसी चाहने वाले ने दिया होगा, और दिवान जी ने इसे यहां पहुचा दिया होगा, देखूं क्या है इ पैकिट के अंदर मोजूद थी, साक्षात मोत, ओ, खर, ओ, उस गोह के रूप में, जिसने पैकिट खुलते ही, भयंकर तरीके से छलांग भरी, आहा, और शोरिय वीर के टेंटुए से लिपट गई, आहा, एक शन बाद ही, वह गो, शोरिय वीर के सरीर से अलग हुई, चर, इसी के साथ गुंजी, सोरिय वीर की वह अंतिम चीक, जिसने महल के जर्रे जर्रे को हिला कर रख दिया, आई, पलक जपकते ही, तिरंगा सहीद, महल का हर सक्स, उस कमरे में मोजूद था, जिसमें पढ़ीती सोरिय वीर की लाख, हर कोई, फटी फटी आखों से, सोरिय वीर क की लास को देख रहा था, तिरंगा को छोड़ कर, हत्यारा फ्रार हो चुका है, लेकिन अगर बारी की से यहां का निरक्षन करूँ, तो शायद मैं हत्यारे के बारे में कुछ जान सकूँ, पूरे कमरे में खुर्दबीन की तरह, फिर गई तिरंगा की तेज निगाहे, जिन आखरी हत्यारा, आखरी हत्यारा, कौन है ये आखरी हत्यारा, जिसके नाम ने यहां संसनी फैला दी थी, वह वहां से ज़्याद दूर नहीं था, तुने अपने काम को बखुबी अंजाम दिया है, गोहरानी, अब तु आजाद है, तेरा काम खतम हुआ, लेकिन मुझे अभ खतम नहीं होगा, इधर नफरत की मकडी अपना जाल बिछा रही थी, जबकि इधर रजसाब संयम रखिये, होनी को कोई नहीं टाल सकता, लेकिन मैं आपको विश्वाश दिलाता हूँ, कि आपके बेटे को मोत के घाट तारने वाला, ये आखरी हत्यारा जो भी है, मैं उसे पकड़ कर ही रहूंगा, आखरी हत्यारे को उसके अंजाम तक पहुचा कर ही, अब मैं यहां से वापस लोटूंगा, हत्यारा कौन है, और उसने सोरिय वीर की हत्या कैसे की, यह सब जानने के लिए मेरे पास एक सबूत मौझूद है, लेकिन उस सबूत को पुखता करने के मुझे काफी जाच पड़ताल करनी होगी, और उसके लिए मैं महल की लाइबरेरी में रात को चुपके से पहुचूंगा, क्योंकि अगर हत्यारा इसी महल में मौझूद है, तो दिन में मुझे लाइबरेरी में देखकर साफधान हो सकता है, चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही, ये रोमान्चक कोमिक जारी है, अगले भाग में भी मिलते हैं, इसी कोमिक के अगले भाग में तब तक के लिए धन्यवाद